एक बार एक टीचर क्लास में पढ़ा रहे थे बच्चों को कुछ नया सिखाने के लिए टीचर ने जेब से सवरुबै का एक नोट तिकाला अब बच्चों की तरफ वह नोट दिखा कर कहा क्या अब आप लोग बता सकते हैं कि यह कितने रुपए का मोट है सभी बच्चों ने कहा सौर रुपए का है टीचर इस मोट को कौन कौन देना चाहेगा सभी बच्चों ने हाँख खड़ा कर दिया अब उस टीचर ने उस नोट को मुठी में बंद करके बुरी तरह मसला जिससे वह नोट बुरी तरह से कुचला सा गया अब टीचर ने फिर से बच्चों को यह नोट दिखा कर कहा कि अब यह नोट कुचल सा गया है अब इसे कौन को लेना चाहेगा सभी बच्चों ने हाँख खड़ा कर दिया अब टीचर ने कहा कि बच्चों आज मैंने तुमको एक बहुत बड़ा पार्ट पढ़ाया है यह सवरुपय का नोट था जब मैंने इसे हाँख से कुचला तो यह नोट कुचल सा गया लेकिन इसकी कीमत सवरुपय ही है इसके बाद जब मैंने इसे जूते से मसला तो देखा यह नोट गंदा हो गया लेकिन फिर भी इसकी कीमत सवरुपय ही ही रही ठीक वैसे ही इन्सान की जो कीमत है और इन्सान की जो काबलियत है वो हमेशा वही रहती है आपके उपर कितनी मुस्किल आजाए चाहे कितनी मुसीबतों की धूल आपके उपर किरे लेकिन आपको है अपनी कीमत नहीं गवानी है आप कल भी बेतर थे आज भी बेतर है